नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सहिया बहनों को भीख नहीं, अधिकार चाहिए। सहिया एवं सहिया साथी संघ के बैनर तले रविवार को हजारों सहिया कर्मी विशाल जुलूस निकाल रविवार को राजभवन पहुंची। ये कर्मी धनबाद, बोकारो, चतरा, हजारीबाग, रांची, पूर्वी और पश्चिमी सिंहभूम, रामगढ़, देवघर, पलामू, पाकुड़, जामताड़ा समेत अन्य जिलों से यहां पहुंची थी। सहिया कर्मी अपने मानदेय और स्थायीकरण की मांग पर आवाज बुलंद किया। सहिया कर्मी नारे लगा रहे थे, दो हजार में दम नहीं, बीस हजार से कम नहीं, भीख नहीं अधिकार चाहिए, जीने का अधिकार चाहिए, सभी सहिया कर्मियों को अस्थायीकरण करना होगा जैसे जोरदार नारों के साथ हजारों सहिया कर्मी ने प्रदर्शन किया। बता दें, सहिया बहनों की सभा को संबोधित करते हुए संघ के संरक्षक व मासस के पूर्व विधायक अरूप चटर्जी ने कहा है कि सहिया बहनों को भीख की तरह प्रोत्साहन नहीं, देश के अन्य राज्यों की तरह बीस हजार रुपये मासिक मानदेय की गारंटी सरकार दे। इसे लागू करने में जो भी अड़चने हो केंद्र और झारखंड की सरकार इसे दूर करे। सहिया साथी संघ की अध्यक्षता पंपा मंडल और संघ की सचिव माया सिंह ने कहा है कि सरकार की गलत नीतियों ने सभी सहिया बहनों को सड़क पर ला दिया है। रेल रोकने वाले कुर्मी नेता अजीत महतो के आरोपों पर हंगामा। कुर्मी को आदिवासी घोषित करने सहित तीन सूत्री मांगों को लेकर पिछले माह पाँच दिनों तक पश्चिम बंगाल और ओडिशा में रेल रोकने वाले नेता अजीत महतो के एक अन्य कुर्मी नेता शीतल ओहदार पर लगाए आरोपों पर हंगामा मच गया। रविवार को निर्मल गेस्ट हाउस में अजीत महतो ने पहुंचते ही वहीं बैठे कुर्मी विकास मोर्चा के अध्यक्ष शीतल ओहदार पर आरोप लगाया है कि उन्होंने रेल रोको आंदोलन को विफल करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी। उन्होंने कहा, जहां घूम घूम कर 20 सितंबर से रेल रोकने की अपील की थी, वहीं शीतल ओहदार 25 से रेल रोकने का प्रचार कर रहे थे। उन्होंने यह भी आरोप लगाया है कि वे जहां जाते थे पीछे से शीतल पहुंच जाते थे और तिथि को लेकर भ्रम फैलाते थे। उन्होंने आरोप लगाया है कि जहां पश्चिम बंगाल और झारखंड में पाँच दिनों तक रेल चक्का जाम का इतिहास बनाया गया, वहीं झारखंड के नीमडीह में सिर्फ तीन घंटे के लिए रेल रोका जा सका। झारखंड पुलिस परिवार प्रतिभा सम्मान समारोह। झारखंड पुलिस एसोसिएशन द्वारा रविवार को झारखंड पुलिस परिवार प्रतिभा सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। इस समारोह में पुलिसकर्मियों के ऐसे बच्चों जिन्होंने प्रतियोगी परीक्षाओं सहित दूसरे क्षेत्रों में बेहतरीन प्रदर्शन कर लिया है, उन्हें सम्मानित किया गया। सम्मान समारोह में medical, engineering, management, NDA, CDS, banking professor, scientist, UPSC, JPSC, BPSC सेवा में चयनित चौहत्तर पुलिसकर्मियों के मेधावी बच्चों को सम्मानित किया गया। बता दें, झारखंड पुलिस परिवार सम्मान समारोह में ADG M L Meena, R K Malik, Prashant Singh, IG Pankaj Kamboj, IG Vijayalakshmi जैसे सीनियर आईपीएस अधिकारियों ने शिरकत की।
इस अफसरों द्वारा ही अलग अलग क्षेत्रों में कामयाबी हासिल करने वाले पुलिसकर्मियों के बच्चों को सम्मानित किया गया। सबसे खास बात यह रही कि इस समारोह में न सिर्फ पुलिसकर्मियों के बच्चों को सम्मानित किया गया, बल्कि उनके मां-बाप को भी इस मंच पर सम्मान दिया गया। पीएम मोदी ने Ranchi और जमशेदपुर में किया डिजिटल बैंकिंग सेवा का शुभारंभ। भारत में बैंकिंग सुविधाओं को देश के आखिरी व्यक्ति तक पहुंचाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पचहत्तर डिजिटल बैंकिंग यूनिट डीबीयू का रविवार की सुबह ग्यारह बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से देश के पचहत्तर जिलों में पचहत्तर डिजिटल बैंक यूनिट का उद्घाटन किया। झारखंड के Ranchi जिले के तेतर टोली बेड़ो में डिजिटल बैंक का केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी, राज्यसभा सदस्य आदित्य साहू, लोहरदगा सांसद सुदर्शन भगत, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश, पूर्व विधायक गंगोत्री कुजूर ने संयुक्त रूप से दीप जलाकर उद्घाटन किया। नगर निकाय चुनाव दिसंबर जनवरी में चुनाव आयोग ने शुरू की तैयारी। झारखंड में नगर निकाय का चुनाव दिसंबर 2022 से जनवरी 2023 के बीच होने की संभावना है। इसके लिए चुनाव आयोग ने अपनी ओर से तैयारी शुरू कर दी है। सोमवार को चुनाव आयोग सभी जिलों के अधिकारियों से बातचीत करेगा। यह पता करेगा कि जिलों में चुनाव संबंधित तैयारियां की क्या स्थिति है। जानकारी के अनुसार बिना ओबीसी आरक्षण के नगर निकाय चुनाव कराने संबंधी राज्य सरकार के निर्णय के बाद झारखंड निर्वाचन आयोग ने इसकी तैयारी तेज कर दी है। चुनाव आयोग दिसंबर व जनवरी माह में यह चुनाव कराना चाहती है। चुनाव आयोग में इसे लेकर तमाम आवश्यक तैयारियां पूरी की जा रही है। 20 अक्टूबर को जमशेदपुर में राज्य के तीरंदाजों का होगा जुटान। आगामी 7 से 12 नवंबर 2022 तक गोवा में बयालीसवां जूनियर नेशनल आर्चरी चैंपियनशिप का आयोजन किया जाएगा। इसमें भाग लेने के लिए झारखंड टीम का चयन ट्रायल 20 और 21 अक्टूबर को जमशेदपुर के J R D Tata sport complex में किया जाएगा। इस संबंध में जानकारी देते हुए झारखंड तीरंदाजी संघ के उपाध्यक्ष सुमंत मोहंती ने बताया है कि 20 अक्टूबर को इंडियन राउंड और 21 अक्टूबर को रिकवर एंड कंपाउंड राउंड का चयन शिविर आयोजन की जाएगी। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान का विरोध कर बोले करनी सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष। करनी सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष सुखदेव सिंह गोगा ने झारखंड सरकार से मांग की है कि कोल्हान के राजा अर्जुन सिंह की जमीन वापस की जाए, नहीं तो पूरे देश के राजपूत एकजुट होकर झारखंड पहुंचकर आंदोलन करेंगे। श्री सिंह सरायकेला खरसावां जिले के राजनगर थाना क्षेत्र स्थित चालियामा में सिंहभूमि क्षत्रिय महासभा को संबोधित कर रहे थे। वह रविवार को छत्तीसगढ़ से विमान के जरिए Ranchi हवाई अड्डा पहुंचे। इसके बाद वह सरायकेला पहुंचकर कार्यक्रम में शामिल हुए थे। इस क्रम में उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान का विरोध करते हुए उन्होंने कहा है कि सरकार का यह फैसला गलत है। झारखंड में रहने वाले सभी लोग यहाँ के स्थानीय हैं।
छात्रा के कपड़े उतरवाने का मामला, स्वास्थ्य मंत्री एम्स में कराएँगे इलाज। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता अस्पताल पहुँचे और जलने के कारण इलाज करा रही साकची के शारदा मणि स्कूल की छात्रा की हालत की जानकारी ली। परिजनों से मिलकर स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि छात्रा का निःशुल्क इलाज कराया जाएगा। इस मामले पर सरकार ने संज्ञान ले लिया है। बेहतर इलाज के लिए छात्रा को एम्स भी भेजा जाएगा, साथ ही दोषी को माफ नहीं किया जाएगा। बता दें, जमशेदपुर दौरे पर आए झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता बिट्टू पर स्थित टीएमएच अस्पताल पहुँचे और इलाजरत कक्षा नौ की छात्रा रितु कुमारी की हालात की जानकारी ली। गोड्डा में कुश्ती चैंपियनशिप संपन्न, पहला स्थान पर साहेबगंज। गोड्डा के गांधी मैदान में तीन दिवसीय तेईसवीं सीनियर राज्य महिला व पुरुष कुश्ती चैंपियनशिप रविवार को संपन्न हो गई। राज्य भर के 22 जिलों से आए करीब 300 पुरुष तथा 100 महिला पहलवानों के साथ 50 से अधिक रेफरी शामिल हुए। खेल के दौरान ओवरऑल चैंपियनशिप में फ्री स्टाइल में सर्वाधिक 100 अंक लेकर साहेबगंज जिला पहले स्थान पर रहा। वहीं 90 अंक लेकर दूसरे स्थान पर बोकारो व तीसरे स्थान पर पैंसठ अंक लेकर रांची जिला रहा। गिरिडीह में बाल विवाह के खिलाफ कैंडल मार्च। झारखंड के गिरिडीह जिले में मुक्ति करवा जन जागरूकता अभियान के बैनर तले बगोदर प्रखंड की विभिन्न पंचायतों में बाल विवाह की रोकथाम को लेकर रविवार की देर शाम कैंडल मार्च निकाला गया। इस दौरान लोगों को जानकारी दी गई कि बाल विवाह पर रोक के लिए जागरूकता जरूरी है। कम उम्र में शादी जच्चा बच्चा के लिए घातक है। ऐसे में इसकी सूचना मिले तो विरोध दर्ज कराएँ। जागरूकता से ही बाल विवाह पर अंकुश संभव है। बता दें, बगोदर में बाल विवाह के खिलाफ कैंडल मार्च तिरला, जरमुन्ने, पूर्वी पश्चिमी अवारा, अटका पूर्वी पश्चिमी, हेसला, औरा समेत सभी पंचायतों में अभियान जुड़े सदस्यों के द्वारा निकाला गया। आउटसोर्सिंग कर्मियों को निजी कंपनी से मुक्त करने की मांग। झारखंड में सभी विभाग में कार्यरत आउटसोर्सिंग कर्मी को निजी कंपनी से मुक्त करने और सरकारी प्रावधान के मुताबिक मानदेय का भुगतान करने की मांग की गई। इस मसले को लेकर आउटसोर्सिंग में काम कर रहे लोगों ने झारखंड में पीएचडी मंत्री मिथिलेश ठाकुर से मुलाकात की और ज्ञापन भी सौंपा। बताया गया कि ऐसे कर्मियों को सभी तरह की सरकारी व्यवस्था का लाभ मिलना चाहिए। बताया गया कि आउटसोर्सिंग के जरिए जोड़ने की वजह से कर्मियों को कई तरह के परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। सरकारी अस्पताल में आयुष्मान योजना का बहिष्कार करेंगे चिकित्सक। राज्य सरकार के चिकित्सक 21 अक्टूबर से न तो बायोमेट्रिक उपस्थिति बनाएँगे, न ही सरकारी अस्पतालों में आयुष्मान योजना से जुड़े कार्य करेंगे। Jharkhand state health service association के सचिव डॉक्टर मृत्युंजय सिंह ने कहा है कि शुक्रवार को झांसा की बैठक आईएमए भवन करमटोली में हुई, जिसमें सर्वसम्मति से चिकित्सकों के हित में कई फैसले लिए गए। उन्होंने बताया है कि निर्णय लिया गया कि 21 अक्टूबर से सरकारी चिकित्सक सरकारी अस्पतालों में आयुष्मान से जुड़े कार्यों का बहिष्कार करेंगे।
और बायोमेट्रिक की उपस्थिति दर्ज नहीं करेंगे। बैठक में निर्णय लिया गया है कि सरकार एनपीए नहीं देती है, इसलिए प्राइवेट प्रैक्टिस पर किसी तरह का प्रतिबंध मंजूर नहीं है। डॉक्टर मृत्युंजय ने कहा है कि इन फैसलों को लेकर लिखित सूचना सोमवार को स्वास्थ्य विभाग को दी जाएगी। बीआरपी सीआरपी संघ ने सरकार के रवैया पर नाराजगी जताई। बीआरपी सीआरपी एसएस संघ की केंद्रीय कमेटी की बैठक रविवार को कचहरी स्थित शिक्षा परिसर में हुई। बैठक में बीआरपी सीआरपी की लंबित समस्या के समाधान के लिए विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की गई। केंद्रीय कमेटी के सदस्यों ने शिक्षा परियोजना एवं झारखंड सरकार के पक्षपातपूर्ण रवैया पर आक्रोश व्यक्त किया। संघ के प्रदेश अध्यक्ष कृष्ण प्रसाद ने कहा है कि संघ ने समस्या के समाधान के लिए शिक्षा मंत्री, विभागीय सचिव एवं राज्य परियोजना निदेशक को जो अभ्यावेदन दिया उस पर अभी तक कोई सकारात्मक निर्णय नहीं हुआ। इससे सदस्यों के बीच नाराजगी है। CBSE single girl child scholarship के लिए रजिस्ट्रेशन शुरू। CBSE single girl child scholarship के लिए रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। सीबीएसई की आधिकारिक वेबसाइट www.cbse.gov.in पर इसके लिए आवेदन किया जा सकता है। छात्राओं को रजिस्ट्रेशन स्कूल के माध्यम से कराना होगा। योजना का लाभ लेने के लिए आवेदन की अंतिम तिथि 14 नवंबर है। इसके बाद स्कूल द्वारा आवेदन का सत्यापन 21 अक्टूबर से 21 नवंबर तक किया जाएगा। बोर्ड वैसे सिंगल गर्ल्स के लिए सीबीएसई मेरिट छात्रवृत्ति योजना के लिए आवेदन आमंत्रित कर रहा है, जिन्होंने सीबीएसई से 2022 में दसवीं की परीक्षा उत्तीर्ण की है और फिलहाल सीबीएसई से संबंध किसी भी स्कूल से कक्षा ग्यारहवीं में पढ़ रही है। बोर्ड ने स्कीम के संबंध में कहा है कि आवेदन पत्र की हार्ड कॉपी स्वीकार नहीं की जाएगी। सहारा निवेशकों का टूटा सब्र, सुब्रत राय के खिलाफ एफआईआर दर्ज। झारखंड में सहारा इंडिया समूह के निवेशकों का सब्र का बंध टूट गया है। राजधानी रांची के डोरंडा थाने में सैकड़ों निवेशकों ने पॉलिसी मैच्योर होने के बावजूद पैसा नहीं मिलने पर सुब्रत राय सहित अन्य अधिकारियों के खिलाफ सामूहिक एफआईआर दर्ज कराया। निवेशकों ने आरोप लगाते हुए कहा है कि सहारा प्रमुख सुब्रत राय को सुप्रीम कोर्ट ने निवेशकों के पैसे लौटाने की शर्त पर ही पैरोल पर छोड़ा है। उन्होंने कहा है कि सहारा समूह ने हमारी गाढ़ी कमाई के साथ धोखाधड़ी की है। झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के वरिष्ठ नेता आलोक कुमार दुबे के नेतृत्व में सैकड़ों सहारा निवेशक और एजेंट ने जन आंदोलन संघर्ष न्याय मोर्चा के बैनर तले सहारा प्रमुख सुब्रत राय सहित वरिष्ठ अधिकारियों के खिलाफ डोरंडा थाने में सामूहिक प्राथमिकी दर्ज कराया। साथ ही उन्होंने राज्य के सभी थानों में प्राथमिकी दर्ज कराने की बात कही है। सरकार की तरह चलेगा पंचायती राज। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि सरकार पंचायती राज व्यवस्था को मजबूत करना चाहती है। यह बात दो सौ फीसदी सही है कि अगर पंचायतें मजबूत होगी तो गांव, प्रखंड, जिला और राज्य मजबूत होगा। ग्रामीण अर्थव्यवस्था में भी गति आएगी। राज्य की 80 प्रतिशत आबादी गाँवों में रहती है। अब जल्द ही वे पंचायत के जनप्रतिनिधियों संग बैठेंगे, उनसे विचार विमर्श के आधार पर पंचायतों को सबल किया जाएगा।
झारखंड में 2020 के पैटर्न पर होगी नौवीं ग्यारहवीं की परीक्षा। राज्य में अब कक्षा आठवीं, नौवीं व ग्यारहवीं की बोर्ड परीक्षा फिर से पुराने पैटर्न पर होगी। दो टर्म में परीक्षा का प्रावधान समाप्त होने के बाद अब ओएमआर सीट पर परीक्षा लेने का निर्णय लिया गया। वर्ष 2022 में कक्षा आठवीं, नौवीं व ग्यारहवीं की परीक्षा दो टर्म में हुई थी। एक टर्म की परीक्षा ओएमआर सीट व दूसरे टर्म की परीक्षा उत्तर पुस्तिका पर ली गई थी। ओएमआर सीट पर हुई परीक्षा में सभी प्रश्न बहुविकल्पी थे, जबकि उत्तर पुस्तिका पर ली गई परीक्षा में अति लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे गए थे। अब वर्ष 2023 में होने वाली परीक्षा फिर से 2020 के पैटर्न पर होगी। झारखंड में इक्कीस घाटों से मिलेगा बालू। बालू घाटों से बालू की निकासी पर एनजीटी की लगी रोक 15 अक्टूबर को समाप्त हो गई। अब 16 अक्टूबर से राज्य के पूर्व से संचालित 21 घाटों से वैध तरीके से बालू मिलने लगेगा, जिसके लिए जेएसएमडीसी की वेबसाइट पर जाकर बालू की बुकिंग करानी होगी। बता दें, जेएसएमडीसी के एमडी अमित कुमार ने बताया है कि जेएसएमडीसी डॉट इन साइट पर ऑनलाइन सैंड बुक में रजिस्ट्रेशन करना होगा। इसमें व्यक्तिगत रूप से या थोक रूप से भी बालू लिया जा सकता है, जो सरकारी दर पर उपलब्ध होगा, लेकिन इसके लिए एडवांस में भुगतान करना होगा। किसी प्रकार की समस्या आने पर जेएसएमडीसी के फ़ोन नंबर चौहत्तर आठ डबल जीरो चौदह जीरो तैंतीस तथा नब्बे साठ छियासी संतावन निन्यानवे पर संपर्क कर सकते हैं। रांची में बोले बिहार के पूर्व मंत्री मुकेश सहनी, निषाद समाज को एससी एसटी में करना होगा शामिल। झारखंड विकासशील इंसान पार्टी द्वारा रांची के विधानसभा मैदान में आयोजित कार्यकर्ता सम्मेलन में वीआईपी सुप्रीमो सह बिहार के पूर्व मंत्री मुकेश सहनी ने रविवार को कहा है कि हमारा लक्ष्य झारखंड, बिहार एवं उत्तर प्रदेश में निषाद समाज को एससी एसटी में शामिल करना है। सन ऑफ मलाह के नाम से चर्चित श्री साहनी जी ने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा है कि मांगे से कुछ नहीं मिलता, इनके लिए लड़ाई लड़नी पड़ती है और आज समय आ गया है जब हम निषाद भी एकजुट होकर अपने अधिकार की लड़ाई लड़े। लोहरदगा में विक्षिप्त युवक ने देवी मंडप में पिंड तोड़ा। झारखंड के लोहरदगा जिले के किस्को थाना क्षेत्र के होदगा गांव में देवी मंडप के पिंड को तोड़ने के बाद तनावपूर्ण स्थिति बन गई। हालांकि पुलिस प्रशासन की सक्रियता और ग्रामीणों की समझदारी से माहौल बिगड़ने से रोक लिया गया। सूचना मिलने के बाद जिला प्रशासन के वरीय पदाधिकारियों और पुलिस प्रशासन के अधिकारियों ने मौके पर पहुंचकर ग्रामीणों को समझाया। ग्रामीणों की सहायता से तत्काल आरोपित की पहचान की गई है और उससे पूछताछ भी कर ली गई है। आरोपित ने सभी के सामने अपना अपराध स्वीकार कर लिया है।
जमशेदपुर छात्रा रितु को इलाज के लिए बाहर भेजा जाएगा। उपायुक्त उपायुक्त विजया जाधव आत्मदाह के कारण गंभीर रूप से झुलसी शारदामणि स्कूल की नौवीं की छात्रा रितु मुखी को देखने रविवार को टीएमएच पहुँची। वहां उन्होंने उसे देखने और डॉक्टरों से बातचीत के बाद कहा है कि जरूरत पड़ी तो रितु को इलाज के लिए बाहर किसी और अच्छे अस्पताल में भेजा जाएगा। उपायुक्त ने रितु की मां सरस्वती देवी से बात की और उन्हें ढांढस बढ़ाया। बेटी की स्थिति से परेशान खाना नहीं खा रही मां को उन्होंने फल और बिस्कुट खिलाकर तत्काल राहत के तहत पर पच्चीस हजार रुपये का चेक सौंपा। उपायुक्त ने सरस्वती देवी से कहा है कि उन्हें किसी तरह की जरूरत हो तो किसी भी समय उन्हें निसंकोच फोन कर सकती है। झारखंड की फलक इंडस्ट्री में घुसकर मारपीट। झारखंड के पूर्वी सिंहभूम जिले के बरहगोड़ा अंतर्गत बारासती चौक के पास एनएच उनचास किनारे बरसोल थाना क्षेत्र के छोटा अरुजुना मौजा स्थित Falak industry fuel private limited नामक कंपनी में बारागोड़ा निवासी यदुपति राणा समेत 20 अन्य लोगों द्वारा फैक्ट्री में घुसकर हंगामा करने की शिकायत फैक्ट्री के मैनेजर अशोक कुमार सिंह ने बरसोल थाना में की है। बरसोल थाना प्रभारी रामदयाल उरांव ने कहा है कि फैक्ट्री से एक आवेदन आया है, जांच भी की जा रही है। आरोपी यदुपति राणा ने कहा है कि विधायक समीर मोहंती के निर्देश पर वे कंपनी में गए थे। चतरा में मिट्टी का चास धंसने से तीन बच्चियों की मौत। झारखंड के चतरा जिले के प्रतापपुर थाना क्षेत्र के बिलासपुर गांव के समीप रविवार दोपहर चास धंसने से तीन बच्चियों की मौत हो गई है। वहीं दो बच्चियां गंभीर रूप से घायल हो गई। मृत सभी बच्चियां बिलासपुर गांव की रहने वाली हैं। घटना के बाद गांव में मातम पसरा हुआ है। मृतकों के घर में लोग दहाड़े मार मार कर रो रहे हैं। हर कोई सदमे में है। बता दें, प्रतापपुर अंचल के पुलिस निरीक्षक लव कुमार ने घटना की पुष्टि की है। गोड्डा में चोरी की तेरह बाइक बरामद। गोड्डा के महंगामा थाना क्षेत्र स्थित मोहनपुर में पुलिस ने चोरी की कई बाइक सहित सामान को बरामद किया है। इस मामले में एक आरोपी हाफिज को गिरफ्तार भी किया गया। पुलिस हाफिज से पूछताछ कर जल्द इस पूरे मामले का खुलासा करेगी। इस बात की जानकारी एसपी नाथू सिंह मीणा ने पत्रकारों को दी है। बता दें, गोड्डा एसपी श्री मीणा ने कहा है कि गुप्त सूचना मिली थी कि मोहनपुर स्थित हाफिज लेत गैराज में काफ़ी संख्या में चोरी की गई बाइक एवं उनके पार्ट रखे गए हैं एवं गैरेज मालिक द्वारा खरीद बिक्री की जाती है। सीएम को बधाई देने के लिए निकाली आभार यात्रा। 1932 खतियानधारी को झारखंड मूलवासी माने जाने की खुशी में मुख्यमंत्री आभार यात्रा रविवार को निकाली गई। आदिवासी पारंपरिक वेशभूषा में आभार यात्रा रैली पिस्का मोड़ से निकाली गई। आयोजन 22 पढ़ा सामाजिक उत्थान समिति बाजरा और सरना समिति हेहल ने संयुक्त रूप से निकाला। मौके पर झारखंड सरना समिति रांची के अध्यक्ष नारायण उरांव भी उपस्थित थे।
धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.